अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और रिपोर्टर, वीडियो एडिटर, कैमरामैन या फिर स्क्रिप्ट राइटर तो हमें संपर्क करें।
नमस्कार, आप देख रहे हैं next9sports और स्वागत है आपका हमारे खास प्रोग्राम में। मैं हूं आपके साथ अभिलाष। टीम इंडिया इन दिनों इंग्लैंड दौरे पर है और यहां पर टीम इंडिया पहला टेस्ट मैच हार चुकी है। अब बारी है लॉर्ड्स की। लॉर्ड्स में किस तरह से टीम इंडिया प्रदर्शन करती है ये भी मायने रखता है। बड़ी बात यह है कि पहली टेस्ट में काफ़ी करीब आकर टीम इंडिया को हार का सामना करना पड़ा और इंग्लैंड ने 31 रनों से टीम इंडिया को हराया। लेकिन बड़ी बात यह थी कि आखिर इस टीम में जिन खिलाड़ियों की वापसी हुई उनका प्रदर्शन कैसा था। टीम इंडिया के स्टार क्रिकेटर मोहम्मद शमी की टीम में वापसी हुई और इस गेंदबाज ने दिखा दिया कि इसमें जो हुनर है इस वजह से bcci इसे ड्रॉप नहीं करना चाहती। साउथ अफ्रीका का फॉर्म कंटिन्यू रखा और उसके बाद अफगानिस्तान टेस्ट मैच मिस करने के बाद टीम इंडिया में वापसी हुई इंग्लैंड दौरे पर और बेहतरीन लाइन एंड लेंथ के साथ 3 विकेट झटके मोहम्मद शमी ने पहली पारी में और कहीं ना कहीं समेटने का काम किया इंग्लैंड की पूरी टीम को। बड़ी बात यह थी कि मोहम्मद शमी ने उस वक्त पर विकेट लिए जब खिलाड़ी जो है वो खूंटा गाड़ कर बैठे थे, उन्हें लग रहा था कि भाई अब यहाँ से बड़ा स्कोर बन सकता है, लेकिन यहाँ पर मैच में वापसी कराई मोहम्मद शमी ने। पिछले 4 महीने से जो आया इनकी ज़िंदगी में जो तूफान था, कहीं ना कहीं वो समेटे हुए थे। बहुत कुछ चल रहा होगा शमी के दिमाग में कि भाई मुझे परफॉर्मेंस कैसे करना है, अगर मैं परफॉर्म नहीं करूंगा तो शायद मैं टीम से ड्रॉप कर दिया जाऊंगा। कई तरह की बातें हो रही थी। कई लोगों का कहना था कि मोहम्मद शमी का करियर अब ख़त्म हो चुका है, वो परेशान हैं, उन पर दबाव है, ये सारी चीज़ें जो हैं वो कही जा रही थी। लेकिन इन सब बातों का करारा जवाब मोहम्मद शमी ने अपने परफॉर्मेंस से दिया। दरअसल इस बात की शुरुआत हुई थी 5 मार्च को। 5 मार्च को मोहम्मद शमी की पत्नी हसीन जहां ने एक आ, ऐसा सामने मुद्दा खड़ा किया था जो काफ़ी ज़्यादा हैरान कर देने वाला था। बड़ी बात यह थी कि हसीन जहां ने अपने ही शौहर मोहम्मद शमी पर बेवफाई का इल्ज़ाम लगाया, अवैध संबंध का इल्ज़ाम लगाया और कहीं ना कहीं मोहम्मद शमी को अपने चंगुल में फंसा दिया। दरअसल हसीन जहां ने भी कहा कि मोहम्मद शमी लड़कियों से काफ़ी आपत्तिजनक चैट्स करते हैं। उन चैट्स की तस्वीर भी हसीन जहां ने वायरल की सोशल मीडिया अकाउंट पर। इतनी चीज़ें वायरल होने के बाद facebook की तरफ से उनका अकाउंट जो है वो डीएक्टिवेट कर दिया गया। अकाउंट डीएक्टिवेट होने के बाद 7 मार्च को हसीन जहां ने मोहम्मद शमी पर मीडिया के सामने आकर खुल के बात की। उन्होंने कहा कि इन्होंने मेरे साथ बेवफाई की है, इन्होंने किसी और औरत के साथ शारीरिक संबंध बनाए हैं, पड़ोसी मुल्क की लड़की के साथ शारीरिक संबंध बनाए हैं और दुबई में ये ऐश करने जा गए थे। इस तरह के इल्ज़ामात लगे। उसके बाद एक और इल्ज़ाम लगाया हसीन जहां ने, वो लगाया था मैच फिक्सिंग का इल्ज़ाम। ये इल्ज़ाम ठीक है, हम हर दिन इस पर बात करते हैं कि आखिर ये इल्ज़ाम थे, लगे थे, लेकिन क्यों लगे थे इस बात को भी जानना बड़ा ज़रूरी है। हसीन जहां ने ठीक है इल्ज़ाम लगाए, उसके बाद bcci ने इस मामले को संज्ञान में लिया। bcci ने कहा कि हम निजी मसले पर तो हाथ नहीं डालेंगे, लेकिन हम मैच फिक्सिंग के इल्ज़ाम में अगर मोहम्मद शमी दोषी हैं तो हम सज़ा देंगे, लेकिन अगर दोषी नहीं है तो हम मोहम्मद शमी को मौका देंगे। अब एसीयू का गठन किया गया, एंटी करप्शन यूनिट का। उन्होंने जांच की और जांच के बाद हसीन जहां और मोहम्मद शमी दोनों से पूछताछ हुई। दोनों से पूछताछ होने के बाद bcci को एसीयू ने रिपोर्ट सौंपी और एसीयू की रिपोर्ट में पाया गया कि मोहम्मद शमी को क्लीन चिट मिल गई है। इससे पहले bcci ने शमी का कॉन्ट्रैक्ट रद्द कर दिया था, सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट, और उसके बाद फिर उन्हें दोबारा सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू करना पड़ा और मोहम्मद शमी को अपने कॉन्ट्रैक्ट के ग्रेड बी में शामिल करना पड़ा। इस बीच मोहम्मद शमी मीडिया के सामने आए। उन्होंने मीडिया के सामने एक एक हकीकत बयां की। उन्होंने कहा कि मैं उनसे बात करने की कोशिश कर रहा हूँ, मेरा फ़ोन नहीं उठा रही। इस बीच हसीन जहां के पिता ने भी कहा था कि मुझे नहीं पता कौन सही है या कौन गलत, पर मुझे इतना पता है कि मेरे दामाद मोहम्मद शमी इस तरह की हरकत नहीं कर सकते हैं। अब इस ये मामला इतना ज़्यादा खींचा जाने लगा कि लोगों ने ये मानना शुरू कर दिया कि क्या मोहम्मद शमी वाकई इस तरह के इल्ज़ामात में शामिल हो सकते हैं। बड़ी बात ये थी कि आखिर मोहम्मद शमी का क्या इसमें रोल था जो हसीन जहां ने इन पर इल्ज़ामात लगाए। दरअसल ये बात हम सभी जानते हैं कि एक पत्नी जब एक पति पर इल्ज़ाम लगाती है तो कहीं ना कहीं उसकी बातों में सच्चाई होती है। ऐसा लग रहा था कि हसीन जहां की बातों में सच्चाई है, लेकिन कहीं ना कहीं हसीन जहां भी अपने आरोपों को साबित करने में बहुत ज़्यादा नाकाम रही हैं। और बड़ी बात ये रही कि हसीन जहां को जो काम दिया गया था कि भाई आप आपका काम है, आप सबूत पेश कीजिए और फिर उसके बाद हम मोहम्मद शमी पर कार्रवाई करेंगे, क्योंकि यहाँ पर कोलकाता पुलिस के पास जाकर हसीन जहां ने एफआईआर कराई थी मोहम्मद शमी के खिलाफ, दहेज उत्पीड़न इस तरह के इल्ज़ामात लगाए थे। बड़ी बात यह थी कि हसीन जहां ने एक इल्ज़ाम और लगाया मोहम्मद शमी के बड़े भाई हसीब अहमद पर दुष्कर्म का, उनकी माताजी पर मारपीट का और कई सारे ऐसे आरोप लगे। अब एक बात जो गौर करने वाली थी वो ये थी कि एक क्रिकेटर 2014 में आपसे शादी करता है, लाखों रुपए कमाने वाला है, आप एक चीयर लीडर हैं, आप पंद्रह बीस हज़ार की जॉब करती हैं। अब आप से वो शादी करता है, आपसे प्यार करता है, आप दोनों एक दूसरे के साथ निकाह पढ़ते हैं और उसके बाद आप उसी पर आरोप लगाती हैं दहेज उत्पीड़न का। तो क्या मोहम्मद शमी को ये नहीं पता था कि हसीन जहां क्या कमाती हैं? इसके बाद एक सच और खुला कि हसीन जहां के जो है हसीन जहां शमी से शादी से पहले एक तलाकशुदा औरत थी, वो दो बच्चियों को जन्म दे चुकी हैं और उनके पहले पति का नाम सैफुद्दीन था, वो परचून की दुकान चलाते हैं। तो कहीं ना कहीं सैफुद्दीन से भी बात हुई और सैफुद्दीन ने कहा कि भाई हसीन जहां किस टाइप की औरत है मैं नहीं बता सकता, लेकिन ठीक है हमारी आपस में नहीं बनी तो हमने एक दूसरे से तलाक ले लिया। अब तलाक लेने के बाद जब मसले सामने आए, एक के बाद एक बैक टू बैक सच सामने आने लगे। मोहम्मद शमी की जो <clears throat> बच्ची है बेबो, उसके बारे में भी सोचा जाने लगा और शमी ने फिर मीडिया के सामने कबूला कि शादी के बाद हसीन जहां ने मुझे अपनी पहली शादी के बारे में बताया। जब धीरे धीरे राज खुलते गए तो और मोहम्मद शमी उसके साथ ओके भी हो गए। इसके बाद मोहम्मद माफ़ कीजिए, हसीन जहां की जो पहले पति से जो बेटियां थीं, उनकी बड़ी बेटी ने भी ये बयान दिया कि उनकी माँ ने कुछ गलत नहीं किया है, अगर वो कुछ कह रही हैं तो उसमें कोई जो है मायने है। दूसरी बात, मोहम्मद शमी को भी उन्होंने गलत नहीं बताया। उन्होंने कहा कि मोहम्मद शमी हमें बच्चे की तरह रखते थे, हमारे ख्याल रखते थे, हमें पैसे दिया करते थे। तो कहीं ना कहीं बच्चियों के मन में दोनों के लिए अच्छी फीलिंग थी। और मोहम्मद शमी ने कहा कि जब मैंने इनसे पूछा कि आप क्या तलाकशुदा हैं, तो उन्होंने कहा कि ये दोनों बच्चियां मेरी बहन की बच्चियां हैं और उनकी जो है वो डेथ हो चुकी है। अब इस तरह का झूठ अगर सामने आएगा तो शायद कहीं ना कहीं हसीन जहां पर भी सवाल उठते हैं। हम ये नहीं कह रहे हैं कि मोहम्मद शमी सही है, लेकिन कहना यह भी गलत होगा कि आप बिना पुख्ता सबूत के किसी पर आरोप नहीं लगा सकती। आप एक रेप्यूटेड क्रिकेटर पर आरोप लगा रही हैं, ठीक है, आपका जो मसला है वो अलग मसला है, लेकिन आपने शमी के साथ साथ कई और लोगों को भी बदनाम किया। आपने दादा को इस मामले में घसीट दिया, आपने उमेश यादव की पत्नी को इस मामले में घसीटा और इस तरह के मामले में घसीटे जाने के बाद आप साफ तौर पर जब मैच फिक्सिंग में मोहम्मद शमी को क्लीन चिट मिली तो आपने कह दिया कि अब मोहम्मद शमी को खुला सांड की तरह छोड़ दिया है। अरे भाई, अगर एक क्रिकेटर ने मैच फिक्सिंग नहीं की है तो आप उस पर आरोप मढ़ नहीं सकते हैं। बड़ी बात यह है कि आपने जिन जिन का नाम लिया वो सारे लोग सामने आए और उन्होंने आके कैमरे के सामने बयान दिया। अलिशबा आई, अलिशबा जिन पर आरोप लग रहा था कि मोहम्मद शमी के साथ इनके संबंध है, हसीन जहां ने आरोप लगाया था। अलिशबा ने कहा कि मैं एज अ फैन उनसे मिली हूँ और मुझे नहीं लगता कि एज अ फैन मिलना कुछ जो है वो गलत बात है। दूसरी बात, जब मोहम्मद शमी की जो चैट्स है, मोहम्मद शमी ने साफ तौर पर कहा कि मैं एक बड़ा क्रिकेटर हूँ, मुझे लोग मैसेज करते हैं तो इसमें बुराई क्या है। मैं इस तरह की चैट तो नहीं करता हूँ, लेकिन कहीं ना कहीं अगर मैं किसी से बात भी कर लेता हूँ कि आप किसी को रिप्लाई भी कर देता हूँ तो इन्हें वो बात नागवार गुजरती है। शायद ये झगड़े की वजह रही होगी। इसके बाद हाल ही में खबर आई कि हसीन जहां अपने पुराने दिनों में लौट चुकी हैं, अपने मॉडलिंग के डेज में लौट चुकी हैं और उन्होंने आ, हो सकता है वो जल्द ही बॉलीवुड की फिल्म फतवा में नजर आए। अमजद खान साहब की फिल्म है और कहीं ना कहीं हसीन जहां अब उसके लिए प्रिपेयर हो रही हैं, जिम कर रही हैं, बॉडी को फिट कर रही हैं। उन्होंने साफ तौर पर यह कहा कि मुझे अपनी बच्ची का खर्चा चलाना है, आगे मुझे लंबी कानूनी लड़ाई लड़नी है, ऐसे में मुझे पैसे जोड़ने पड़ेंगे, तो अब मैं मॉडलिंग की दुनिया में वापस आ चुकी हूँ। और हसीन जहां ने बेहद बोल्ड फोटो शूट भी कराए।
देखिए, फोटोशूट कराना ये सब अलग बात है, लेकिन एक आरोप जो आप लगातार तमाम आरोप लगा रही हैं, हसीन जहां ने एक आरोप और लगाया कि भाई मोहम्मद शमी ने अपनी उम्र छुपाई है और कहीं ना कहीं bcci में आने के बाद आपको क्राइम करने का लाइसेंस मिल जाता है, क्रिमिनल बॉडी है, ये सारी चीज़ें। अब यहाँ पर इंडियन क्रिकेट बदनाम हो रहा है, यहाँ पर करोड़ों लोग हैं, करोड़ों लोग फैंस हैं। अब इस तरह की चीज़ें सामने आएंगी, यानी कि ये जो खिलाड़ी जो मेहनत करते हैं, ये जो शतक बनाते हैं, ये जो विकेट्स लेते हैं, क्या ये क्रिमिनल है? क्या इनकी बातें एक क्राइम है? कहीं ना कहीं ये बात हसीन जहां को भी सोचनी चाहिए। bcci ने कहीं ना कहीं मोहम्मद शमी के सारी कुछ जांच कराई होगी, खंगाले होंगे और उसके बाद मोहम्मद शमी को मौका दिया होगा। आपने उम्र छुपाने की बात की और कहीं ना कहीं जांच में सामने आ गया कि मोहम्मद शमी ने जो उम्र बताई है 1990 वो सही है। अब इस तरह के इल्ज़ामात लगने के बाद, लगातार आरोप झूठे लगने के बाद, लगातार झूठा साबित होने के बाद हसीन जहां लगातार एक शमी पर ही अटैक कर रही हैं। उन्होंने अलीपुर की कोर्ट में केस भी किया है कि मोहम्मद शमी ने जो उन्हें 1 लाख रुपए का चेक दिया था वो बाउंस हो चुका है। तो कहीं ना कहीं कोर्ट ने समन भेजा है और मोहम्मद शमी को 20 सितंबर को हाजिर होना है, यानी कि ये टेस्ट सीरीज़ के बाद मोहम्मद शमी को थोड़ी सी कानूनी लड़ाई भी लड़नी पड़ेगी। कहीं ना कहीं ये बहुत अहम मसला होता जा रहा है। देखना दिलचस्प होगा कि मोहम्मद शमी और हसीन जहां के बीच ये विवाद और क्या नए मोड़ लेता है। फिलहाल इस खास प्रोग्राम में इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी मोहम्मद शमी और हसीन जहां से जुड़े कई पहलुओं के साथ, लेकिन फिलहाल हमें दे दीजिए इजाज़त और हाँ, हमारे चैनल next9sports को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नमस्कार।
Start your career with us.
अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और रिपोर्टर, वीडियो एडिटर, कैमरामैन या फिर स्क्रिप्ट राइटर, तो हमें संपर्क करें।